तो आज हम बात करेंगे त्रेपन बे टाइगर रिजर्फ ऑफ इंडिया जो की अभी ही 2022 में बनाया गया है ठीक है तो देखते हैं यह कहां पर लोकेटिड है तो आप देख सकते हैं यह च्छतिस गड़ मद्यप्रदेश और उत्तरप्रदेश के बॉर्डर मतलब यहां पर उत्तरप्रदेश लगा हुआ है यहां पर क्या है च्छतिस गड़ है तो इस यहां पर इस साइट पर इस बॉर्डर पर ही पास में ही क्या है गुरू घासी दास राष्टी उद्ध्यान है और यहीं पर एक और है तमूर पिंगला बंजीव अभ्यारन तो दोनों को मिला के क्या बनाया गया है त्रेपनबा राश्टी उद्ध्यन मनाया गया है गुरु गासिदास राश्टी उद्ध्यन को कोरिय जिले में है जबकि तमूर पिंगला बंजीव अभ्यारन चतिस जले और कोडिया जले वो संयक्त रूप से गुरु घासिदास और तम्मूर पिंगला बंजीव अभ्यारण दोनों को मिला के संयक्त रूप से यह त्रेपनवा टाइगर रजर्व बनाया गया है अच्छा यहां से कौन सी नदी बहती है तो आप देख सकते पहले तो लोकेशन लंबी है और किसकी सहायक है चंबल नदी की और चंबल नदी किसकी सहायक है यमना नदी की और यमना नदी किसकी सहायक है गंगा नदी की अच्छा गंगा नदी कहां जाती है गंगा नदी बहते हुए जाती है बंगला देश में जो कि ब्रह्मन पुत्रन नदी से मिलती है तो पदमा के नाम से और मिहना बनाते हुए अंत में कहां गिर जाती है बंगाल की खाड़ी में तो इस परकार से यह नदीव फ्लो करती है अब देख लेते हैं कि अच्छा इसके लिए कोई कानून है जो टाइगर रजर्ब बनाने के लिए तो बुलकुल है तो राष्टी बा टाइगर रिजर्ब है तो एंटी सी ने गुरू गासिदास रष्ट उद्यान और तमर पिंगला के सैंट शेत्र को किसके रूब में नामित कर दिया है टाइगर रिजर्ब की रूब में तो नामित कौन करता है यह और हम आंगे देखेंगे कि यह बनाने का क्या प्रापधन होते हैं और तो नामित तो कर दिया है अब देखो तमर पिंगला बंजी अब भ्यारान की पैचान 2001 में सरगोजा जसफवर हाती रिजर्ब की हिस्से की रूब में किसको किया थी तमर पिंगला की पैचान 2011 में और वहीं घृसी दास राष्टी उद्यान यह क्या है कि जब मत करेंट की बात की करेंट मेंनिट क्या है अब थोड़ा सा इसका इस्टेक पार्ट देख लेते हैं कि आखिरकार क्या होता है तो जब यहां पर है और कहीं बाहर जैसे की मालोग किसी दूसरी जगाए की प्रजाती है कहीं दूसरी जगा दिया जैसे की इन्पर नम्सक्राइग चाले घ scriptures सब्सक्राइग के यह से अगर्जीन विएगे और जिन छेयए सब कर लेते हैं बहीं पर cryo reservation cryo preservation ऐसा होता है जहां हिली एरिया हो बहुत ही निम्न ताप पर क्या करते हैं माइनस 263 temperature पर क्या होते हैं वहाँ पर अपन selection करते हैं तो इस परकार से आप देख सकते हैं X situ में अलग-अलग जगह से लाके जीब जन्दूओं या पर परनस्पत्यों को वहाँ पर अपन क्या करते हैं conservation करते हैं वहीं पर X in situ क्या है वो on-site पर होता है जहां है वहीं किस रूब में कर सकते हैं National Park कर सकते हैं Bill Life Century हो सकती है Bio Reserves होते हैं Sacred Groves होते हैं Sacred Groves मनलब पवित्र उपबन होते हैं अच्छा Bio Reserves भी होते हैं एक तो जलवाले और एक थलवाले तो मरीन और इस थलवाले इस परकार से हम देख सकते हैं कि X-Situ और इंसिटू में कौन सा selection किया जाता है तो इंसिटू में National Park, बिल लाइज सेंचुरी, बायोसर्व और Sacred Groves और Community Reserves और Conservation Reserves भी सामिल होते हैं देखो, इंसिटू इंसिटू क्या है, इंसिटू Conservation means on city, on site क्या, on site जहां पर है वहीं पर Conservation is Protection of species within the natural habitat of species of animals and plants तो plant हो या animals हो तो उनको जो natural habitat है वहाँ जीव जन्तों का species होगा, उनको क्या करना होता है प्रोटेक्ट करना होता है, ठीक है इन, it includes protection in the world life century, अब ये किस प्रकार से हो सकता है इसका जो protection करना है तो या तो ब्रोट लाइज सेंचुरी की रूप में, नैशनल परक की रूप में बायोरेसर्प की रूप में ये त्यारी एटीसी, that have been formed to protect threatened and even rare species तो हम इन शित्रों में क्या करते हैं, protected area में हम conservation करते हैं, अच्छा तो इंडिया में देखते हैं कि protected area, तो protected area में क्या क्या होता है, एक तो देखो हमें update करते रहें, जैसे अब ये 3 पनवा बनाया गया है, तो इस तरीके से बिल्ड लाइफ, WLS, National Park, बिल्ड लाइफ, सेंच्यूरी, National Park, बायो रजर्व, कमुनिटी रजर्व, और कंजर्वेशन रजर्व, तो ये जो छित्र हैं, ये होते हैं हमारे किसमें, जो हम कहें, इंसिटू, ठीके, अच्छा, नेशनल पार्क में, एन एरिया, बैदर रिना सेंच्यूरी और नॉट, can be notified by the state government to be constitute as a national park by region of its ecological, रोड आफ़ाना, जो मौर्फिली और जोलोजिकल, एसोजिकल, और importance, need to for the purpose of protection and propagating or developing the life therein on its environment. इसका मनलब क्या है कि ये जो notify करती है, नामित तो हमने देख लिया था, राश्टी बाग प्रादी करने किया था, लेकिन इन सारी चीजों का notify कुन करता है, इस्टिट गवर्मेंट, इस्टिट गवर्मेंट करती है ना कि सेंट्रल गवर्मेंट, उसके पास क्या है, constitute right है, कि वो national park बनाए, किस रीजन से, ecological, फ्लोरा फाना, जोलोजी, इस तरी की जो भी नीडेड है, उनके इसाब से यह क्या करती है, protect करती है, right, इसमें क्या होता है, national park में, no human activity is permitted inside the national park, except for the once permitted by the cheap wildlife burden of the state under the conditions given in chapter 4, Bill Life Protection Act 1972, तो इस तरी के से इसमें क्या होती है, कि कोई भी human activity मानवी गद्विती नहीं हो सकती, है, बस, किसमें accept है, क्या, कि अगर बिल लाइब, बिल लाइब बार्डन, बार्डन, तो चीफ बिल लाइब बार्डन, अगर वो कोई permit करता है, तो ही, किसी, मतलब उस condition में, किसमें, जो कंडिशन दी गई हैं, कि वो under the condition given in the chapter 4, बिल लाइब प्रोटेक्शन एक 9047, तो इस पर कार से हमने देखा नेशनल पार्क, बिल लाइब, बिल लाइब सेंचुरी होती है, तो अभी हाली में हमारी ख़वर क्या थी, नेशनल पार्क, तो हम नेशनल पार्क को अबर कर लिया है, और भी हम बिल लाइब सेंचुरी है, ठीक है, community reserve है, conservation reserve है, इसके बारे में होता है उसके लिए एक्ट नहीं होता है वो एक इंट्रेनेशनल कंवेंशन होता है उसी के अंत्रगत इसको हम कंसिस्ट करते हैं ठीक है तो आज के लिए इतना ही थेंक्यू परी मच्छ